एक समय की बात है, सुन्दरपुर के जिंगल में एक टूनी चिडिया रहती थी, उसकी एक जुड़वा बहन थी, जिसका नाम मूनी था, टूनी बहुत सुलजिवी और नेक दिल चिडिया थी, और उसकी दोसरी बहन बहुत चालाक और सरारती थी, अगर कोई भी सरारत बुरा काम होता तो समय लेना इसमें हाथ मूनी चिडिया का है, वो बहुत सरारती थी, पर डाट बैचारी टूनी को खानी परती, एक दिन की बात है, देख मूनी तो अपने हरकतों से बाज आ जा, गलती तो करती है, और डाट मुझे खानी परती है, तो क्या हुआ, बड़ी बहन क बड़े कभी कभी छोटी बहन डाट खा ले तो क्या हुआ, ये सिर्फ एक दिन का होता तो चल जाता, अब तो हर दिन का यही तुम्हारा पैसा हो गया है, बस अब बहुत हो गया, मैं तुझे आखरी बार वार्दिंग दे रही हूँ, दुबारा अगर जो तुने गलती किय तो बुर बहुत बुरा हो जाएगा, ठीक है ठीक है, मैं आगे से इसा नहीं करेंगे, तुनी ऐसा कहिकर मौनी के कमरे में चली जाती है, तुनी के जाता ही मौनी पुराने अंधाज में आ जाती है, और मन ही मन कहती है, मौनी तो बहुत जल्दी सुधरने वाली मैं इसे नह सब्सक्राइब तब ही मूनी चिडिया वहां से भाग कर और नीम के पेड़ के पीछे छुप जाती है तभी वहां से टूनी चिडिया उड़ते हुए कहीं जा रही थी कालू टूनी को आम चोर चिडिया समझ लेता है और उसे पकर लेता है अले ओ चिडिया कहा जा रही है नमस्ता काका मैं तो अपने सहली दीपा कवत्तरी के यहां जा रही थी कहिए कोई काम है हरे वाह तुम बहुत अच्छा एटिंग कर लेती हो मैंने तुम्हें आम चुराते हुए देख लिया तो बोलो तुमने मेरे आम तोड़कर खाये हैं बोलो जल्दी बोलो नहीं नहीं काका मैंने आपके आम नहीं खाया मैं सच बोल रही हूँ मेरे विश्वास कीजिए मैं अभी यहां आई हूँ और मैं अपने दोस्त के घर जा रही हूँ अच्छा अब चोरी कलती ही पकड़ी गई तो बहाने बना रही है मैंने तुझे अपने बाग में देखा था और तू मुझे देखते ही भाग गई मैं कोई जोट नहीं बोल वही हूँ काका मैं सच बोल वही हो मैं तुम्हारे कोई आप नहीं खाये अच्छा तो ऐसे नहीं बताएगी रुक मैं तुझे भी बताता हूँ कालू टूनी को उसके घर लेकर जाता है और उसके माबाप से उसके चोरी के बारे में बताता है देखियो भैसाथ मैं आपकी बहुत इज़त करता हूँ लेकिन ये आपकी लर्की आपकी जग मिक्ती में मिला देगी अरे अरे क्या हुआ कालू भैसाथ